नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपका अध्याय पाँच जन संघर्ष और आंदोलन के पहले सत्र में। बच्चों, जैसा कि आपने पहले लोकतंत्र के बारे में पढ़ा है कि किस तरह लोगों की इसमें भागीदारी होती है। वैसे तो लोकतांत्रिक सरकार लोगों की, लोगों के द्वारा और लोगों के लिए बनी हुई सरकार होती है। मतलब लोग बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। बच्चों, जैसा आप जानते हैं कि लोकतंत्र में सत्ता का बंटवारा होता है और सरकार के अलग-अलग अंग और विभिन्न सामाजिक समूह सत्ता में हिस्सेदारी रखते हैं। पर बच्चों, क्या आपको मालूम है कि सत्ताधारी भी पूरी तरह से स्वच्छंद नहीं होते? उनके ऊपर भी किसी न किसी तरह का प्रभाव या दबाव रहता है। अपने हित, अपने नजरिए के कारण लोकतंत्र में टकराव चलता रहता है। पर एक बात है कि हितों और नजरियों की अभिव्यक्ति बहुत ही संगठित तरीके से होती है। जिसके पास सत्ता होती है उन्हें विरोधी मांगों और दावों में संतुलन बनाना पड़ता है। आज उदाहरणों के साथ इस बात को स्पष्ट करेंगे और यह भी चर्चा करेंगे कि आम नागरिक विभिन्न तरीकों और संगठनों के सहारे लोकतंत्र में अपनी भूमिका निभा सकते हैं। अध्याय में हम राजनीति को प्रभावित करने के लिए अप्रत्यक्ष तरीके यानी दबाव समूह और आंदोलनों की चर्चा भी करेंगे। चलिए नेपाल का उदाहरण देते हुए इसी बात को, मतलब लोकतंत्र में सत्ता का इस्तेमाल कैसे होता है, को समझने की कोशिश करेंगे। आपको नेपाल की कहानी सुनाती हूँ। तैयार हैं आप? शाबाश। सन 2006 में नेपाल में एक जन आंदोलन शुरू हुआ। इसे नेपाल लोकतंत्र की तीसरी लहर भी माना जाता था। तीसरी लहर का मतलब है कि जिन देशों में लोकतंत्र कायम हुआ। नेपाल में राजा औपचारिक रूप से राज्य का प्रधान बना रहा, लेकिन असल में सत्ता जनता द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधियों के हाथ में ही थी। राजतंत्र से संवैधानिक राजतंत्र को राजा वीरेंद्र ने मान लिया था, मगर शाही खानदान में एक रहस्यमयी कत्लेआम में राजा वीरेंद्र की हत्या हो गई। नेपाल के नए राजा ज्ञानेंद्र लोकतांत्रिक शासन को स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं थे। लोकतांत्रिक रूप से चुनी हुई सरकार की कमजोरियों का उन्होंने फायदा उठाया और 2005 में राजा ज्ञानेंद्र ने उस समय के प्रधानमंत्री को निकालकर जनता द्वारा चुनी हुई सरकार को भंग कर दिया।
2006 में जो आंदोलन शुरू हुआ, उसका मकसद शासन की बागडोर राजा के हाथ से लेकर दोबारा जनता के हाथ में देना था। संसद की सभी राजनीतिक पार्टियाँ जैसे एसपीए, जिसे सप्तदलीय गठबंधन या सेवन पार्टी अलायंस भी कहते हैं, ने चार दिन के नेपाल बंद का आह्वान कर दिया। इसमें माओवादियों ने भी उनका साथ दिया। लोग कर्फ्यू तोड़कर सड़कों पर उतर आए। लोकतंत्र के लिए लाखों लोग एकजुट हो गए और इतनी बड़ी तादाद में इकट्ठे हुए कि आंदोलनकारियों के सामने सरकार की कुछ भी ना चली। राजा ने आधे अधूरे मन से रियायत देने की घोषणा की, जिसे आंदोलनकारियों ने स्वीकार नहीं किया। पर नेता भी अपनी मांगों पर पक्के रहे, अड़े रहे। वे चाहते थे कि संसद को बहाल किया जाए और एक सर्वदलीय सरकार बने और एक नए संविधान सभा का गठन हो। और 2006 में राजा ने तीन मांगों को मानने की हामी भर दी। एसपीए के गिरिजा प्रसाद कोइराला को अंतरिम सरकार का प्रधानमंत्री चुन लिया गया। संसद फिर बहाल हुई और इसने अपनी बैठक में, जिसमें राजा की शक्तियाँ वापस ले ली गई थी, उसमें एसपीए और माओवादियों के बीच में सहमति बनी और लोकतंत्र को बहाल कर दिया गया। देखा बच्चों आपने कि इस कहानी में लोगों ने दबाव समूह बनाकर राजा से अपनी बात मनवा ही ली और लोकतंत्र को बहाल कर दिया। एक बात बताइए बच्चों, जब मैं ये कहानी सुना रही थी तब मैंने माओवादियों की बात की थी। क्या आप जानते हैं कि ये माओवादी कौन होते हैं? चीनी क्रांति के नेता माओ की विचारधारा को मानने वाले विचारधारा के यह लोग जो मजदूरों और किसानों के शासन को स्थापित करना चाहते हैं, एक क्रांति के ज़रिए सरकार को उखाड़ फेंकना चाहते थे और उन्हीं लोगों को माओवादी कहा जाता है। क्या आपके दिमाग में कोई और उदाहरण आ रहा है जिससे हम लोकतंत्र के दबाव समूह के महत्व को समझ सके? चलिए एक बोलिविया के जलयुद्ध का उदाहरण देती हूँ। बच्चों, बोलिविया लातिनी अमेरिका का एक गरीब देश है। विश्व बैंक ने यहाँ की सरकार पर नगर पालिका द्वारा की जा रही जलापूर्ति से अपना नियंत्रण छोड़ने के लिए दबाव डाला। सरकार ने शहर में जलापूर्ति के अधिकार को एक बहुराष्ट्रीय कंपनी मतलब एमएनसी को बेच दिया और उस कंपनी में पानी की कीमत को दोगुना कर दिया गया। अब लोगों के पानी का मासिक बिल हजार रुपए तक जा पहुँचा, जबकि बोलिविया में लोगों की औसत आमदनी ही पाँच हजार महीना थी। अब होना क्या था, इसके खिलाफ जन संघर्ष भड़क उठा। सन 2000 में श्रमिकों, मानवाधिकार कार्यकर्ताओं तथा सामुदायिक नेताओं के बीच एक गठबंधन बना और इस गठबंधन ने शहर में चार दिनों की कामयाब हड़ताल की।
सरकार बातचीत के बाद राजी हुई और हड़ताल वापस ले ली गई, मगर फिर भी कुछ हाथ नहीं लगा। फरवरी में फिर आंदोलन शुरू हुआ, लेकिन इस बार पुलिस ने उन लोगों को बहुत पीटा, मगर वह भी कहाँ रुकने वाले थे। उन्होंने एक और हड़ताल की तो सरकार ने मार्शल लॉ लगा दिया, लेकिन जनता की ताकत के आगे बहुराष्ट्रीय कंपनी के अधिकारियों को शहर छोड़कर भागना पड़ा। सरकार को आंदोलनकारियों की सारी बातें माननी पड़ी और जो बहुराष्ट्रीय कंपनी के साथ एग्रीमेंट किया गया था उसे रद्द कर दिया गया और जलापूर्ति दोबारा नगरपालिका को वापस दे दी गई। पुराने दरों पर, मतलब पुराने रेट पर दोबारा जल की व्यवस्था कर दी गई। इसी आंदोलन को बोलीविया के जल युद्ध के नाम से भी जाना जाता है। अब आप बताइए कि आप इन दो उदाहरणों से क्या समझे? क्या आपको समझ में आया कि किस प्रकार जन संघर्ष की ताकत लोकतंत्र में बहुत मायने रखती है? वैसे तो इन दोनों कहानियों का संदर्भ बिल्कुल अलग-अलग था। नेपाल का आंदोलन लोकतंत्र को स्थापित करने के लिए था, जबकि बोलीविया के जन संघर्ष में एक निर्वाचित और लोकतांत्रिक सरकार को जनता की मांग को मानना था। बोलीविया का जनसंघर्ष सरकार की एक विशेष नीति के खिलाफ था, जबकि नेपाल में चले आंदोलन में राजनीति में लोकतंत्र की नींव रखी गई। मगर क्या आप सोच सकते हैं कि इन दोनों संघर्षों में लोकतंत्र के भविष्य के लिए क्या महत्वपूर्ण था? आपने आकलन किया होगा कि दोनों ही घटनाओं में जनता बड़े पैमाने पर सामने आई और जन समर्थन की अभिव्यक्ति ने किस तरह दोनों ही घटनाओं में राजनीतिक संगठनों की भूमिका को महत्व दिया। अब इन दोनों उदाहरणों से यह निष्कर्ष निकालते हैं कि पहला, लोकतंत्र का जन संघर्ष के जरिए विकास होता है। यह भी संभव है कि कुछ महत्वपूर्ण फैसले आम सहमति से ही हो जाते हैं और कुछ फैसलों के लिए बहुत संघर्ष करना पड़ता है। और होता क्या है, सत्ताधारी और सत्ता की हिस्सेदारी चाहने वालों के बीच में संघर्ष। पर इससे लोकतंत्र की जड़ें बहुत मजबूत होती हैं। दूसरा, लोकतंत्र संघर्ष का समाधान जनता की व्यापक लामबंदी के जरिए होता है और बच्चों कभी-कभी इस संघर्ष का समाधान संसद अथवा न्यायपालिका के जरिए हो जाता है। ऐसे में समाधान इन संस्थाओं के जरिए ही नहीं बल्कि उनके बाहर यानी जनता के माध्यम से भी हो जाता है। ऐसे संघर्ष और लामबंदियों का आधार राजनीतिक संगठन होते हैं। ऐसे माध्यमों से राजनीतिक दल, दबाव समूह और आंदोलन कार्य समूह शामिल होते हैं।
हमने देखा कि किस तरह पानी के निजीकरण के खिलाफ बोलिविया में आंदोलन चला, जो कि राजनीतिक दलों ने नहीं चलाया, बल्कि आम जनता ने चलाया। बोलिविया आंदोलन का नेतृत्व फेडिकोर नामक संगठन ने किया। इस संगठन में इंजीनियर, पर्यावरणवादी समेत स्थानीय कामकाजी लोग भी इसमें शामिल थे। कारखाना मजदूर, किसान, विश्वविद्यालय के छात्र और सोशलिस्ट पार्टी ने भी इसका समर्थन किया। और उसी प्रकार नेपाल में जो लोकतंत्र के लिए संघर्ष हुआ, उसको चलाने वाले भी आम लोग थे। वकील, शिक्षक, मानवाधिकार कार्यकर्ताओं के समूह इसमें शामिल थे। लोकतांत्रिक व्यवस्था में किसी संघर्ष के पीछे बहुत से संगठन होते हैं। यह संगठन अपनी अपनी तरह से अपनी भूमिका निभाते हैं। पहला, प्रत्यक्ष भूमिका यानी प्रत्यक्ष भागीदारी का, जिसमें पार्टी बनाई जाती है, चुनाव लड़े जाते हैं और सरकारें बनाई जाती हैं। और दूसरा, अप्रत्यक्ष तरीका, जिसमें हिस्सेदारी की बात नहीं होती, पर जहां लोग सरकार से अपनी मांग और नजरिए का इजहार करते हैं, लोग इसके लिए अपने संगठन बनाते हैं, अपने नजरिए को बढ़ावा देने के लिए गतिविधियां करते हैं। तभी तो इन्हें दबाव समूह या हित समूह कहा जाता है। यह एकजुट होकर समूह बनाते हैं, आंदोलन करते हैं और अपनी बात सरकार तक पहुंचाते हैं। तो देखा बच्चों कि किस तरह यह दबाव समूह या हित समूह एक लोकतंत्र में अप्रत्यक्ष रूप से कितनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। क्या आप किसी ऐसे दबाव समूह का उदाहरण दे सकते हैं जिसने कभी ऐसा किया हो? तो बच्चों, आज हमने किया दबाव समूह और हित समूह का लोकतांत्रिक देश में संगठित तरीके से अभिव्यक्ति करने के दो उदाहरण, जो कि नेपाल और बोलिविया से संबंधित थे। चलिए करते हैं कुछ प्रश्न यह जानने के लिए कि आप इन दोनों उदाहरणों के माध्यम से कितना समझे हैं। पहला प्रश्न, परस्पर विरोधी मांगे और दबाव समूह के बीच लोकतंत्र किस प्रकार आकार ग्रहण करता है? दूसरा प्रश्न, नेपाल में लोकतंत्र के आंदोलन में किस प्रकार जन आंदोलन का रूप ले लिया? तीसरा प्रश्न, नेपाल में लोकतंत्र के लिए माओवादियों और सेवन पार्टी अलायंस की भूमिका को स्पष्ट कीजिए। चौथा प्रश्न, बोलीविया में पानी के निजीकरण के खिलाफ हुए जन आंदोलन ने किस तरह सफलता पाई? व्याख्या कीजिए। पांचवा प्रश्न, लोकतंत्र में प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष आंदोलनों की भूमिका को स्पष्ट कीजिए। चलो बच्चों, अब है एक्टिविटी टाइम।
शुरू करते हैं एक्टिविटीज। एक्टिविटी नंबर एक, नेपाल और बोलीविया के संघर्ष के बीच अंतर और समानता का पता लगाएँ। आप यह माइंड मैप या कंसेप्ट मैप के ज़रिए भी कर सकते हैं। एक्टिविटी नंबर दो, नेपाल और बोलीविया में जो प्रमुख संगठन शामिल हुए, उनकी एक लिस्ट बनाइए। इसके कुछ उदाहरण दिए देती हूँ। आप इसमें बड़ी पार्टियों को एसपीए माने सेवन पार्टी गठबंधन के नाम पर, नेपाली कम्युनिस्ट पार्टी को माओवादियों के नाम पर, सभी प्रमुख श्रमिक संघ और उनके संघ के नाम लिख सकते हैं। स्वदेशी लोगों, शिक्षकों, वकीलों और मानव अधिकार समूहों के संगठन जैसे संगठनों का किस प्रकार विकास हुआ, वह सारी बातें आप इसमें लिख सकते हैं। एक्टिविटी नंबर तीन, विश्व के मानचित्र पर बोलीविया और नेपाल की पहचान कीजिए। अगर आपको नेपाल के लोकतंत्र के संघर्ष में किसी एक का साथ देना हो, राजा या जनसंघर्ष में जुटे लोग, तो आप इन दोनों में से किसका साथ देंगे और क्यों? निजीकरण के ऊपर अपने विचारों को रचनात्मक तरीके से व्यक्त कीजिए। आप इसे कविता या चित्र या कार्टून या लेख के माध्यम से भी व्यक्त कर सकते हैं। लोकतंत्र में अप्रत्यक्ष रूप से भाग लेते हुए इन जनसमूह माने प्रेशर ग्रुप्स के ऊपर आप एक पेज का अखबार बनाएँ। जब आप अखबार बनाएँगे तो उसमें देश और विदेश के जितने भी दबाव समूह या हित समूह हैं, उनकी जानकारी आप उसमें लेख के द्वारा लिख सकते हैं। और बच्चों, अब समय है जाने का और जाते जाते दो लाइनों से आज सत्र का अंत करने जा रही हूँ। जन संघर्ष की ताकत है लोकतंत्र में, जन संघर्ष की ताकत है लोकतंत्र में, चाहे नेपाल हो चाहे बोलीविया, चाहे नेपाल हो चाहे बोलीविया, भागीदारी कहो या दावेदारी, चाहे प्रत्यक्ष चाहे अप्रत्यक्ष, बात तभी बनती है भारी जब लोगों की हो हिस्सेदारी, जब लोगों की हो हिस्सेदारी। सो इसी के साथ धन्यवाद और नमस्कार।